नमस्कार दोस्तों, मैं अंशुल, मैं आप सभी का अपने चैनल टेक एंड टारगेट पर स्वागत करता हूं। तो दोस्तों एक बार फिर से एक्सेंचर ने Off Campus hiring start कर दिया और दोस्तों इस बार भी हायरिंग अच्छे लेवल पर होने वाली है। तो मेक श्योर आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देख रहे हो क्योंकि मैं काफी इंपॉर्टेंट चीजें बताने वाला हूं। साथ ही साथ यार अगर आपको एक्सेंचर से रिलेटेड कोई भी चीजें चाहिए, असेसमेंट के बारे में पूछना है तो प्लीज एक बार मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बता दीजिएगा क्योंकि एक्सेंचर का पैटर्न काफी चेंज हो गया है, टेस्ट का पैटर्न थोड़ा बहुत चेंज हो गया है, उससे रिलेटेड अब हम वीडियोस अपने चैनल पर डालने वाले हैं। तो दोस्तों आज की हायरिंग के बारे में बता देता हूं जो एक्सेंचर की साइड से आई है। उससे पहले मैं आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वगैरह हर एक चीज बताऊंगा। ये आपको लिंक मिलेगा, आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। इस बार हायरिंग होने वाली है direct hiring associate engineer role. तो दोस्तों पहली बता दूं, इस हायरिंग में आपको बैकएंड का रोल मिलता है। मेनली आपको बैकएंड पर काम करना होता है। अगर आप एक बार इसको जरूर रीड कर लीजिएगा। बाकी इसमें दोस्तों सैलरी आपकी 4.5 LPA के आसपास होती है। बाकी दोस्तों जब आप ये फॉर्म भर रहे हो तो सिंपली आपसे पूछा जाएगा how did you find about this job. ये आपको पूरा का पूरा मैं आपको फिल कर कर बता देता हूँ। सोशल मीडिया एडवर्टाइजमेंट पर हम क्लिक कर देते हैं, अदर्स पर क्लिक कर देते हैं। यहाँ दोस्तों आप अपना नेम फिल कर दीजिएगा। तो मैं आपको जल्दी से फॉर्म फिल कर कर बता देता हूं, जरूरी है क्योंकि काफी स्टूडेंट्स को फॉर्म फिल करने में प्रॉब्लम आती है। हमने यूनिवर्सिटी रोल नंबर भर दिया है और हमने ईमेल आईडी भी भर दी है। मोबाइल नंबर मांग रहे हैं, भर दिया है। व्हाट्सएप कंसेंट यार यस कर दीजिएगा, आपको व्हाट्सएप पर भी अपडेट मिल जाएंगे। Alternate mobile number, date of birth, current location, education select करते आप कर सकते हो। अंडर ग्रेजुएट अगर आप सेलेक्ट करते हो तो दोस्तों आपको डिग्री में बीई बीटेक मिल रहा है। अगर आप पोस्ट ग्रेजुएट के हो तो दोस्तों MCA, ME, MSc, MTech सभी एलिजिबल होने वाले हैं। फिर दोस्तों आपको डालना है, फिर दोस्तों ब्रांच, ईयर ऑफ पासिंग, आपको सारी डिटेल्स फिल करनी है। ऐसा कर कर दोस्तों प्राइमरी स्किल्स में यार आपको जो भी आपको लगता है कि हाँ यार मैं इसमें स्ट्रांग हूँ, अगर आप सी प्लस प्लस में स्ट्रांग हो तो आप वो फिल कर सकते हो। वेयर हैव यू यूज, आपने सी प्लस प्लस यूज कहाँ की है तो आप ऐसा कर कर फिल कर सकते हो। देखो प्राइमरी स्किल जरूरी है, सेकेंडरी स्किल जरूरी नहीं है, तो वो जरूरी नहीं है। तो एक बार देख लीजिएगा कि किन किन चीजों पर स्टार है। बहुत लोग मुझसे पूछते हैं सर्टिफिकेशन के बारे में, ये बिल्कुल भी मैंडेटरी नहीं है, बट हाँ अगर आपने सर्टिफिकेशन कर रखा है तो आपको एडवांटेज जरूर मिलने वाला है दोस्तों। तो इन चीजों का जरूर ध्यान रखिएगा। जॉब लोकेशन आप लोग सेलेक्ट कर सकते हो। तो ऐसा कर कर आपको पूरा का पूरा फॉर्म बनना है। अब मैं आपको सीधा लेकर आता हूँ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। इस बार दोस्तों कोई भी क्राइटेरिया मेंशन नहीं है, नो 65, नो 60%। हर बार एक्सेंचर अपने एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में या तो 65 या 60 मेंशन करता है। डिग्री की बात करते हैं तो BE, BTech, ME, MTech, MCA, MSc सभी eligible, all streams. Year of passing की बात करते हैं तो graduates from 2020 and 2021, no active backlog. हाँ दोस्तों आपकी कोई भी बैकलॉग नहीं होनी चाहिए। गैप इन एजुकेशन की बात करते हैं तो maximum 1 year gap in education post 10th standard till till completion of graduation.
अब बात करते हैं यार, जिन्होंने Accenture में लास्ट तीन महीने में अप्लाई किया है, क्या वो दोबारा अप्लाई कर सकते हैं? Candidate should not have appeared Accenture recruitment assessment. आपको पहले ही बता दूँ, अगर जिसने तीन महीने पहले अप्लाई किया है वो दोबारा अप्लाई कर सकता है, बट जिसने तीन महीने रिक्रूटमेंट प्रोसेस में बैठा है, मींस जिसने टेस्ट दिया है या फिर इंटरव्यू में बैठा है और वो इंटरव्यू में फेल हुआ है, तो वो नहीं बैठ सकता। इस चीज का जरूर ध्यान रखिएगा दोस्तों। वर्क परमिट भी दोस्तों आप फिल कर, आप देख सकते हो। असेसमेंट डिटेल्स की अगर हम बात कर लेते हैं, इफ यू आर एलिजिबल, अगर आप एलिजिबल होंगे, you will receive an email, you will receive an email invitation to attend online assessment. आपको ऑनलाइन असेसमेंट का ईमेल आएगा। The assessment is scheduled in two stages में दोस्तों आपका असेसमेंट शेड्यूल्ड होने वाला है। मॉक असेसमेंट होता है जिसमें आपकी सिस्टम की कंपैटिबिलिटी चेक होती है कि आपका इंटरनेट अच्छे से काम कर रहा है या नहीं कर रहा, हार्डवेयर दोस्तों ये सारी चीजें। कॉग्निटिव का जो ये सब कुछ है ये ऑलमोस्ट सेम है, बट जो क्वेश्चन है वो थोड़े अब हार्ड हो गए हैं। उससे रिलेटेड भी मैं अपने चैनल पर डालता रहूँगा कि ऐसे क्वेश्चंस की आपको प्रिपरेशन करनी है। पैटर्न में फिर दोस्तों कोडिंग आती है जिसमें आपको दो क्वेश्चन मिलने को, दो क्वेश्चन देखने को मिलते हैं और ये दोनों ही क्वेश्चन दोस्तों इजी होते हैं। कम्युनिकेशन होता है दोस्तों, मॉक असेसमेंट में आपका मॉक चेक होता है। जेडी दोस्तों आप चेक कर ही सकते हो। एसोसिएट सॉफ्टवेयर इंजीनियर का। बाकी रजिस्ट्रेशन में अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो रजिस्ट्रेशन की एक एक चीज इन्होंने यहाँ मेंशन कर रखी है। परसेंटेज दोस्तों एक बार हम यहाँ भी आप देख सकते हो, पर दोस्तों यहाँ कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। Minimum cumulative aggregate percent of CGPA as per your marks for an available marksheet. दोस्तों लास्ट टाइम हमेशा लिखा रहता था 60 या 65, इस बार दोस्तों कोई भी परसेंटेज क्राइटेरिया ही मेंशन नहीं कर रखा है Accenture ने। तो दोस्तों अगर आपकी 60 से नीचे है या फिर 50 के आसपास है तो इसमें जरूर अप्लाई करिए। साथ ही साथ दोस्तों Accenture सिर्फ और सिर्फ बीई बीटेक को हायरिंग नहीं कर रहा दोस्तों, वो इस बार हायरिंग करने वाला है अच्छे लेवल पर। तो मैं आपको एक बार फिर से बता देता हूँ दोस्तों, जो Accenture Hiring कर रहा है वो कर रहा है, करने वाला है दोस्तों बीएससी, बीसीए, बीए, बीकॉम, बीबीए की भी हायरिंग होने वाली है। मैं आपको इस, इनका जॉब डिस्क्रिप्शन दिखा देता हूँ। System and application service associate का रोल रहेगा। यहाँ आप दोस्तों जॉब डिस्क्रिप्शन पढ़ सकते हो, आपको सारी चीजें पता लग जाएगी। तो एक रिक्वेस्ट है यार मेरी इन सभी से, बीएससी, बीसीए, बीए, बीकॉम, बीबीए वालों से इसमें जरूर अप्लाई करिएगा, क्योंकि ऐसी अपॉर्चुनिटी हमें हर बार देखने को नहीं मिलती है। तो बाकी यार इससे आगे बढ़ने से पहले मैं आपको असेसमेंट डिटेल्स बता देता हूँ। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया ऑलमोस्ट सेम है, कोई भी परसेंटेज इसमें भी मेंशन नहीं कर रखी है, ठीक है। ये भी जो आपका असेसमेंट है वो दो स्टेज में होने वाला है। कॉग्निटिव असेसमेंट होगा ये यहाँ दोस्तों आपका 50 मिनट्स का होने वाला है। फिर दोस्तों आपका एक टेक्निकल असेसमेंट है जो कि ऑप्शनल होगा। फिर दोस्तों कम्युनिकेशन असेसमेंट है जो कि आपको कॉमन मिलने वाला है देखने को। बाकी दोस्तों आप सारी चीजें यहाँ रीड अप कर सकते हो। बाकी दोस्तों आपको अपना फॉर्म फिल करना है, university registration number, email, primary contact number, WhatsApp, alternate mobile number, date of birth, gender, रिसाइडिंग स्टेट सिटी, फिर दोस्तों आपको एजुकेशन अंडर ग्रेजुएट सेलेक्ट करना है, ठीक है। अंडर ग्रेजुएट के बाद दोस्तों यहाँ अगर आप कोई भी उसके उस स्ट्रीम के तो आप एलिजिबल होने वाले हो। कॉलेज की बात दोस्तों आपको अपना कॉलेज सेलेक्ट करना है, branch, year of passing, percentage, professional details, ये सब दोस्तों आपको सारी डिटेल्स फिलअप कर देनी है। तो एक रिक्वेस्ट है यार, जितना जल्दी हो सके इसमें रजिस्टर कर दीजिए, क्योंकि जितना जल्दी आप अप्लाई करोगे उतनी ज्यादा पॉसिबिलिटी है कि आपके पास जल्दी से जल्दी मेल आएगा, क्योंकि इनके पास भी लिमिटेड नंबर ऑफ सीट्स होती है कि इस बार जो हायरिंग होगी वो सिर्फ इतने बच्चों को होगी, और अगर और अगर ज्यादा बच्चे रजिस्टर कर देते हैं तो यार वो नेक्स्ट हायरिंग के लिए स्केड्यूल्ड हो जाते हैं, नेक्स्ट हायरिंग के लिए शिफ्ट हो जाते हैं। तो मेरी एक रिक्वेस्ट है यार, जितना जल्दी हो सके इसमें रजिस्टर कर लीजिए और दोस्तों शेयर जरूर कर दीजिएगा हर व्हाट्सएप ग्रुप पर, हर टेलीग्राम ग्रुप पर, अपने फ्रेंड्स को बता दीजिए, अपने भाई बहनों को बता दीजिए, क्योंकि एसेंचर काफी अच्छी कंपनी है, तो यह अपॉर्चुनिटी मिस मत कीजिएगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मैं जल्दी मिलता हूँ अपनी नई वीडियो में अपने नए टेक अपडेट के साथ। जब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।